बड़वा में लॉकडाउन खत्म होते ही नर्मदा नदी पर स्नान के लिए श्रद्धालुओं का हुजूम उमड़ पड़ा। ढाई महीने के लॉकडाउन के बाद जैसे ही प्रदेश को अनलॉक किया गया, लोग नर्मदा स्नान के लिए खेड़ी घाट पर पहुंच गए। घाट पर भीड़ का नजारा डराने वाला था।
बड़वानगर से तीन किलोमीटर दूर नावाघाट खेड़ी पर जो नज़ारा दिखा वो न सिर्फ चौंकाने वाला था बल्कि डराने वाला भी था। अनलॉक होते ही नर्मदा तट पर पूरे दिन स्नान करने वालों की जबरदस्त भीड़ देखने को मिली। सैकड़ों की संख्या में परिवारजन भीषण गर्मी से राहत पाने के लिए तट पर एकत्रित हुए। काफी देर तक स्नान का आनंद भी लिया, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि वो नर्मदा तट से अपने घर कोरोना भी ले जाएं। तट पर इतनी अधिक भीड़ थी जिसमें ना तो सोशल डिस्टेंसिंग दिखी, न लोग मास्क पहने नजर आए। चारों तरफ बस लोगों की भीड़ ही भीड़ नजर आ रही थी, जबकि कलेक्टर ने नर्मदा में स्नान पर प्रतिबंध लगा रखा है। ऐसे में ये जरूरी हो गया है कि अब प्रशासन को ऐसे स्थानों पर सख्ती रखना अनिवार्य है। नगर में जैसे तैसे संक्रमण की दर काबू में आई है, केसेस भी कम हुए हैं। ऐसे में इस तरह की यदि भीड़ जुटती रही तो फिर से कोरोना संक्रमण की चेन जो किसी तरह टूटती नजर आ रही है वो फिर से मजबूत होने लगेगी और इसका ध्यान प्रशासन के साथ आम जनता को भी रखना होगा, अन्यथा कोरोना का कहर एक बार फिर से टूट सकता है।